हैलो स्टुडेंट्स इस वीडियो में हम टोपिक पढ़ेंगे कारपल टनल सिंड्रोम तो इसको पढ़ने से पहले थोड़ा बहुत इसकी लोकेशन के बारे में जान लेते हैं कि ये कंडिशन किस जगे पर होती है और बोडी किस पार्ड को अफेट करती है तो आपने कारपल कनल के बारे में सुना होगा यह एरिया कहां प्रेजेंट होता है तो यह एरिया प्रेजेंट होता है हमारे रिष्ट एरिया में यानि जो हमारी कलाई होती है रिष्ट होती है वहां पर प्रेजेंट रहता है जैसा आप डाइग्राम में देख रहे हैं यह जो इस्ट्रक्च कौन सी बॉन्स कारपल बॉन्स इन कारपल बॉन्स के मिडिल के अंदर यानि बीच के अंदर एक area present होता है जिसको बोलते हैं कारपल टनल यह जो डायग्राम में आप देखेंगे यह जो कारपल बॉन्स है इन्होंने सराउंडेट कर रहा है यहां पर उपर से यहां पर एक ligament present है और बीच में जो यह एरिया है इसको बोलते हैं कारपल टनल ओके अब आप यहां पर वह चीज बता देता हूं कि यह उपर की तरफ जो लिगामेंट है यह वाला लिगामेंट के बारे में आपको पता होगा कि बोन टू बोन जो कनेक्ट रहता है एक बोन को दूसरी बोन से जोडने वाले को क्या बोलते हैं लिगामेंट तो यहां पर लिगामेंट प्रेजेंट रहता है फ्लेक्जर रेटीना कूलम या ट्रांसफर्स लिगामेंट ओके यह लिगामेंट क्या करता है कारपल टनल की जो इस्ट्रक्चर से या जो बोन से कारपल बोन उनको जोड के र हो रहे हैं यह जो attendance हो रहे हैं टेंडह किया होते हैं जो muscles को बोन से connect करने का काम करते हैं या जोड के रखते हैं इसके अलावा एक यहां से नर्व पास OUT होती है जिसको बोलते हैं median नर्व यह जो median नर्व होती है यह हमारी हतेली में यानी जो wrist area है है हैंड का उसमें कुछ पार्ट को नर्व सप्लाई करती है लाइक कौन-कौन से पार्ट होते हैं एक तो होता है थम यह वाली फिंगर यह फिंगर और यह फिंगर इन तीनों फिंगर और थम को जो है मीडियन नर्व नर्व सप्लाई प्रोवाइड करती है लिटिल फिंगर यह sensation provide करती है तो carpal tunnel syndrome की condition में क्या होता है कि एसी कोई भी situation जिसकी वज़े से ये जो carpal tunnel area है ये अगर decrease हो रहा है कम हो रहा है या ये space narrow हो रहा है तो क्या होता है कि median nerve पे compression पड़ता है या pressure पड़ता है ठीक है जिस वज़े से median nerve अपना normal function नहीं कर पाती है और sensation कम हो जाते हैं जिसकी वज़े से person के इस area में numbness या weakness देखने को मिलती है लाइक जो आप देख रहे हैं ये जो shady area है यानि जो ये गहरा नीला area है यहाँ पे person में numbness देखने को मिलती है हातेली में या सुमसुनाट देखने को मिलती है ओके तो carpal tunnel syndrome क्या होता है ये एक ऐसी condition होती है जिसमें median nerve पे pressure पड़ने की वज़े से थंब और ये तीनों fingers में sensation decrease हो जाते हैं और person को numbness feel होती है little finger में कोई भी symptom नहीं होते है क्योंकि यहाँ पे ये नर्व के through supply नहीं होती है ओके अब इसकी जो definition में आपको लिखाई है वो मैं आप आपको वापस से बता देता हूं कि क्या है तो carpal tunnel क्या होता है narrow passage way होता है जो bones से cover रहता है जैसा में आपको बता है carpal bones और ligament से cover रहता है और कहां present रहता है palm side of hand यानि हतेली की side में अब carpal tunnel syndrome क्या होता है कि ये कैसी condition होती है जिसमें median nerve पे pressure पड़ता है जिस वज़े से symptoms arise हो जंदली median nerve जो मैंने आपको बताया कौन-कौन से parts को sensation provide करती है तो thumb को और fingers को little finger को नहीं provide करती है उसके अलावाद जो भी fingers और thumb है उनको ये sensation provide करती है तो अगर median nerve पे pressure पड़ेगा तो क्या symptoms arise होंगे numbness होगी tingling होगी और weakness रहेगी hand में next one बात कर लेते हैं इसके risk factors की क्या आगे conditions होती है जिनकी वज़े से ये syndrome हो सकता है तो इसमें first one है anatomical factors यानी structural factors structure में किसी तरह के changes आ जाए, injury वगेरा हो जाए तो उस वज़े से condition arise हो सकती है like fracture हो गया या bones dislocate हो गया, joint dislocate हो गया wrist का तो उस वज़े से भी condition हो सकती है arthritis की वज़े से भी हो सकता है, arthritis की होता है ये केसी condition है जिसमें body के joints में inflammation हो जाता है तो हमारा wrist area होता है वहाँ पे भी joint रहता है तो उस joint में भी inflammation present है तो उस वज़े से भी CT syndrome हो सकता है क्यों होगा क्योंकि inflammation रहेगा, swelling रहेगी तो वो median nerve को complex करेगा pressure डालेगा इस वज़े से arthritis की वज़े से ये condition हो सकती है फर्स्ट वन हो गया, anatomic factors, second one है gender gender की बात करें तो ये condition woman या महिलाओं में ज़्यादा देखने को मिलती है क्यों देखने को मिलती है, क्योंकि females में carpal tunnel area small होता है, छोटा होता है in comparison to males यानि महिलाओं में carpal tunnel जो area है वो कम रहता, उसका size कम रहता है area कम रहता, इसलिए ये condition महिलाओं में ज़्यादा देखने को मिलती है third one यहाँ पर risk factor हो सकता है कुछ chronic illness like diabetes, diabetes के बारे में आपको पता ये कैसी condition है जिसमें glucose का level अगर blood में ज़्यादा रहे, लंबे time तक तो वो क्या करता है, body की blood vessels और nerves को damage करने लग जाता है तो अगर किसी person को diabetes है, chronic times है, तो उसमें nerve damage हो सकता है और carpal tunnel syndrome हो सकता है next one condition हो सकती है, inflammatory conditions like arthritis जो मैंने आपको बताया, joint में inflammation रहना और inflammation रहेगा तो median nerve suppress होगी, pressure डालेगी, pressure पड़ेगा और CT syndrome हो सकता है next one यहापे कुछ medications भी होती है, जो एक condition कोज कर सकती है कुछ ऐसी research की गई है, उसमें ये पता चला है, कि जो एनास्ट्रोजोल medication होती है जो breast cancer के अंदर दी जाती है, इसके treatment में दी जाती है यह drug लेने से person में carpal tunnel हो सकता है, यह studies में पाया गया है next one जो obesity वाले patient होते हैं, यानि जो मोटे लोग होते हैं, उनमें भी condition हो सकती है इसके अलावा इसका जो common risk factor है, वो है workplace factors, यानि कि जो लोग vibrating tools के साथ काम करते हैं यानि कि ऐसी factories में या industries में काम करते हैं, जहाँ पे vibration वाली machine हो का काम आता है तो उन लोगों को carper tunnel syndrome हो सकता है, क्योंकि उन लोगों में क्या होगा कि anytime वो अगर ऐसी machines का use करेंगे, जिनमें vibration हो रहा है तो उनके hands भी continue move होते रहेंगे, उस वज़े से condition हो सकती है दूसरा, जो लोग computer पे continue work करते हैं, लाग जो typing work करते हैं, उनमें भी क्या होता है continue fingers work करती रहती है, movement होता रहता है, इसके अलावाद जो mouse का use करते हैं, उनमें भी carper tunnel syndrome हो सकता है तो ये common factor है, workplace factor, ओके next बात कर लेते हैं, इसकी pathophysiology की, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो भी causative factors होते हैं, उनकी वज़े से होता क्या है wrist area में swelling या edema की condition हो जाती है, like inflammation हो जाए, arthritis में, या fracture या dislocation हो जाए तो अगर वहाँ पर swelling रहेगी, तो क्या होगा Carper Turnl जो area है, जो वहाँ के space है, वह क्या हो जाएगा, decrease हो जाएगा, क्यों होगा क्योंकि swelling होगी, swelling होगी, تو muscles क्या होगी, swell हो ס simultaneously होगी, तो जो Carper Tunnel area, वह decrease होगा अब अगर ये Carper Tunnel area decrease होगा, तो median nerve पर compression पढ़ेगा patchwork, pressure पढ़ेगा और जैसे pressure कि ट्रेशर पड़ेगा तो जो दो सिगनल से वह वहांसे ट्रांसफ़र नहीं हो पाएंगे जिस वजए से सेंसेशन कम हो जाएगा और मिलेंगक सेनभ बोलेंगे करपलघ तरूम ऑक समझ में आ गया नेक्स्ट लुना बात कर लेते हैं इसके बाद साइनेज सिंटम्स की तो यहां पर जो कोमन symptoms appear नहीं होंगे वो unaffected रहेगी क्यों क्योंकि median nerve little finger को sensation प्रोवाइड नहीं करती है इसलिए numbness sensation या tingling जो है कहाँ पर present रहेगी thumb, index, middle और ring finger में इसके अलावा person को electric shock like symptoms भी appear होंगे यानि जो numbness रह रही है जिन fingers में उन में कभी कभी ऐसा लगेगा जैसा electric shock लग रहा है अब यह symptoms कभ एपियर होंगे जब person किसी भी object को hold करके रखेगा यानि पकड़ के रखेगा किसी भी object को तब यह symptoms appear होंगे like steering wheel driving कर रहा है steering wheel पकड़ रखा है hold कर रखा है तो उस time में symptom हो सकते हैं phone newspaper glass कोई भी चीज को अगर hold कर रखा है उस time ऐसे symptoms appear होंगे okay इसके अलवा person के hand में weakness रहेगी यानि जब भी वो किसी object को grip करेगा hold करेगा तो वो उस पर object को drop कर देगा गिर जाएगा उसके हाथ से क्यों weakness की वज़े से अब यह weakness क्यों होती है यह भी मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि median nerve sensory sensation के सासा motor sensation का भी काम करती है यानि कि जो hand की muscles होती है उनको motor supply करती है यानि उनके moment में help करती है तो अगर median nerve में pressure रहेगा तो motor sensation भी वर्क नहीं करेगा जिस वज़े से muscular weakness रहेगी और person जो भी object होल करेगा वो उसके हाथ से गिर जाएगा समझ गए ओके next one बात करें इसके diagnosis की तो यहां पर history collect करेंगे present past medical history इसके अलावा physical examination करेंगे जिसमें hand का जो है grip movement देखेंगे ओके इसके अलावा x-ray कर सकते हैं जो की imaging technique है जिससे identify हो सकता है इसके अलावा electromyography भी कर सकते हैं जैसे eg होता है ECG होता है electrocardiography होता है electroencephalography होता है वैसे electromyography भी होता है जिसमें muscles की electrical activity को assess किया जाता है इसके अलावा nerve conduction study कर सकते हैं जिसमें नर्व जो function कर रही है यानि उनका जो conduction हो रहा है वो किस तरह से हो रहा है उसको assess करने की study को बोलते हैं नर्व conduction study okay next इसके बार treatment की बात कर लेते हैं तो यहां पर सबसे पहले non-surgical therapy की बात कर लेते हैं यानि medical treatment की तो यहां पर जो carpal tunnel syndrome वाला patient होता है उसकी wrist में splint का use किया जाता है अब यह splint क्यों लगाया जाता है यह splint इसलिए लगाया जाता है कि जब भी patient अगर सो रहा है तो सोते time क्या होता है कि हमें पता नहीं रहता है तो हाथ क्या हो सकता है कहीं भी pressurize हो सकता है दब सकता है और symptoms appear हो सकते हैं तो splint का use किया जाता है उस hand को hold करने के लिए ठीक है तो splint क्या होता है यह diagram में आपको दिखा देता हूँ इस तरह के जो splint होते हैं यह person को दिये जाते हैं जो person यहाँ पे पैनता है इसे क्या होता है हाथ अपनी position में ही hold रहता है और symptoms appear नहीं होते हैं इसके अलावा जो drugs भी यहाँ पे दी जाती है यह दोनों drugs क्या करती है यह inflammation को कम करती है और pain को कम करती है इसके अलावा अब बात कर लेते हैं सरजरी की तो सरजरी में अगर सरजरी कब करते हैं या कब इसको choice होती है सरजरी की जब symptoms severely present हो और कोई भी other treatment काम नहीं आ रहा हो यानि drugs दे रहे हैं काम नहीं आ रहे हैं स्प्लिंड का यूज कर रहे हैं फिर भी काम नहीं हो रहा है exercise कर रहे हैं तो भी कोई relief नहीं मिल रहा है तो उस time surgery करनी पड़ती है अब यहाँ पे दो techniques के थूरू जो है surgery कर सकते हैं एक तो है endoscopic surgery और दूसरी है open surgery endoscopic surgery जो होती है यह endoscope के थूरू की जाती है अब इसमें करते क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि यह जो hand side है ठीके अब इसमें करते क्या है चलो मैं आपको इसको diagram के थूरू बता देता हूँ जो starting में diagram था यह देखिए यहाँ पे क्य करते हैं endoscopic surgery में यहाँ पर incision बनाए जाते हैं कहाँ पर यहाँ पर ठीक है यहाँ पर अब इन incision से क्या करते हैं कि एक endoscope को insert कराया जाता है उस endoscope में camera और light लगी भी होती है जिसके through एक monitor attach होता है बाहर की side उस monitor में doctor को सारा अंदर का जो structure से वो दिखती रहती है शो होती रहती है फिर जब यह वहाँ पर पोस्ता है उस endoscope को insert कराया जाता है उस part तक यानि इस carper tunnel area तक अब यहाँ पर आपर क्या किया जाता है कि यह जो ligament है जो ligament मैंने आपको बताया था flexure retina column या transfer ligament इस ligament को यहाँ से cut कर दिया जाता है क्या कर दिया जाता है cut कर दिया जाता है जैसे यह cut होगा तो जो median nerve पर pressure पड़ रहा है वो open हो जाएगा ठीक है यह ligament क्या कर रहा था दोनों bones को यहाँ से बांद के रख रहा था ठीक है तो जैसे इस ligament को cut करेंगे तो जो भी यहाँ पर pressure रहेगा वो relief हो जाएगा तो इस surgery को बोलते हैं endoscopic surgery जिसमें camera और light को एक endoscope के तुरू अंदर insert किया जाता है और ligament को जो ट्रोकर के तुरू या scissors के तुरू cut कर दिया जाता है next one जो surgery थी open surgery open surgery में क्या करते हैं कि यहाँ पर incision लगाया जाता है चीरा लगाया जाता है completely और इसको पूरा open किया जाता है skin को यहाँ से और यहाँ से directly visible तरीके से इस ligament को यहाँ से cut करके remove कर दिया जाता है जिस वज़े से क्या होता है कि यह जो pressure यहाँ पर पढ़ रहा था median nerve पर वो relieve हो जाता है तो दोनों surgery में क्या करते हैं इस ligament को remove करते हैं cut करके ऑके बड़ डिफरेंस हिता है endoscopic में incision कम होता है और open surgery में incision होता है यह बात होगा इसकी surgery की next one बात कर लेते हैं इसके बाद इसके prevention की कैसे prevent कर सकते हैं symptoms को तो जो भी person है ct syndrome वाला उसको जदा force नहीं लगाना चाहिए यानि कोई भी object को hold कर रहा है या कोई भी work कर रहा है लिक रहा है या जो भी work कर रहा है टाइपिंग वगेरा उसमें जदा force नहीं लगाना चाहिए fingers पह और जो भी hand grip कर रहे हैं आपने किसी object को hold कर रहा है तो उसको थोड़ा relax करना चाहिए ज़्यादा force नहीं लगाना चाहिए दूसरा कोई भी अगर work कर रहे हैं आप तो उसके बीच में break लेना चाहिए like typing कर रहे हैं तो उसके बीच में break लें कोई vibrating tool का use कर रहे हैं तो उसमें थोड़ा थोड़ा बीच में break लें posture को improve करना चाहिए normal posture maintain करके रखना चाहिए computer mouse को change करना चाहिए अगर आपको उस mouse में दिक्कत आ रही है अगर वो comfortable नहीं है तो आप दूसरा mouse change करिए उसके अलावा hands को आपको warm रखना है क्योंकि अब इसका भी मैं आपको reason बता देता हूँ कि hands को warm क्यों रखना है तो carper tunnel syndrome उन लोगों में ज़्यादा होता है जो किसी ठंडी area में या cold environment में काम करते हैं मालो कोई इसा बदलब room है जिसमें AC लगावा है और वो टाइपिंग कवर कर रहा है उसमें तो AC से क्या होगा cold environment रहेगा उपर से टाइपिंग भी कर रहा है तो उससे उसके हाथों पर ज्यादा effect पड़ेगा तो अपने hand को हमेशा warm करके रखें इसके लिए आप gloss pain के काम कर सकते हैं वो वाले gloss जिसमें fingers cover नहीं होती है hand cover रहेता है तो ऐसे gloss pain के आप काम करें जिसे hands जो है warm रहेंगे next one up बात कर लें इसके nursing care की तो यहाँ पर क्या क्या care देंगे जो pain अगर हो रहा है patient को तो उस pain की duration, location, frequency and intensity को assess करना है यानि की pain कितना हो रहा है, उसकी duration कितनी है, कहां हो रहा है, कितनी frequency में हो रहा है कम हो रहा है, जादा हो रहा है, कितनी intensity में हो रहा है, sharp pain है, low pain है यह सब assess करना है, patient को encourage करना है, अपनी feelings को verbalize करने के लिए यानि express करवाना है पेशेंट के लिए, पेशेंट से पूछना है कि आपको pain केसा हो रहा है, किस तरह का हो रहा है, इसके अलावा पेशेंट से जो rating scale है उससे pain को assess कर सकते हैं, इसके बाद पेशेंट को encourage करना है, relaxation techniques का use करने के लिए, like deep breathing exercise करवा सकते हैं पेशेंट से, इसके अलावा पेशेंट को TV दिखा सकते हैं, music के लिए listen, मतलब music सुना सकते हैं, इससे क्या होगा, कि उसको mind में diversion होगा, distraction होगा, अगर distraction होगा, तो उसको pain भी कम होगा, इसके अलावा पेशेंट को simple exercises के लिए बोलना है, ताकि उसका pain है, pressure है, वो कम हो, इसके अलावा पेशेंट को medicines provide करने हैं, जो भी prescribe की गई है, इसके अलावा पेशेंट को advice देनी है, follow up care के लिए, अगर discharge होता है पेशेंट, तो follow up care के लिए बोलना है, कि आप time to time treatment के लिए आते रहें, ओके, तो ये topic complete हो गया, I hope आपको समझ में आ गया होगा, अगर फिर भी कोई दिक्कत होता है, आप मुझे comment करके पूछ लिजे, thank you